Principles of Systematics Module 102, Identification of Family Araneidae. Family Araneidae के जो मेंबर्स हैं ये वेब बिल्डर स्पाइडर्स होते हैं। वेब बिल्डर स्पाइडर्स अपने वेब का इस्तेमाल करते हैं प्रे को कैप्चर करने के लिए। ये आमतौर पर एक्टिव हंटर्स नहीं होते, ये अपने जो प्रे है उसको कैप्चर करने के लिए प्रे को चेस नहीं करते, बल्कि ये वेब बनाते हैं और इस वेब के अंदर बैठकर अपने प्रे का इंतज़ार करते हैं कि वो किसी तरीके से इनके वेब के अंदर ट्रैप हो, और जैसे ही इनका प्रे इस वेब को टच करता है तो फ़ौरन ये उसके ऊपर अटैक करते हैं, क्योंकि इनका जो वेब है उसके जो थ्रेड्स होते हैं वो स्टिकी नेचर के होते हैं। जब कोई भी प्रे इनके वेब को अप्रोच करता है तो जैसे ही वो किसी एक पोर्शन के साथ जाके किसी बॉडी पार्ट को टच करता है तो वेब इनकी बॉडी के साथ चिपक जाता है, और जब ये प्रे स्ट्रगल करते हैं, वहाँ से एस्केप करने की कोशिश करते हैं, तो उसके नतीजे में ये ज़्यादा से ज़्यादा जो अपने बॉडी का पार्ट है उसको इस वेब के साथ कांटेक्ट करवा लेते हैं और अल्टीमेटली ये उस जाल के अंदर फंस जाते हैं। उसके बाद जो स्पाइडर्स हैं ये क्विकली उस प्रे के करीब जाते हैं और वहाँ पे जाने के बाद ये अपना जो वैनम है अपने फैंग्स के ज़रिए उस प्रे की बॉडी के अंदर इंजेक्ट करते हैं और अल्टीमेटली उस प्रे को इमोबिलाइज कर लिया जाता है और उसके जो लिक्विड कंटेंट्स हैं उसको सक कर लिया जाता है। अब जो Family Araneidae है इसके बारे में ये ख्याल किया जाता है कि जो Family Araneidae है ये स्पाइडर्स की एक सक्सेसफुल फैमिली है, क्योंकि इस फैमिली की जो वैरायटी है वो बहुत ज़्यादा है। इस फैमिली के जो मेंबर्स हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। उसके साथ साथ ये जो फैमिली है इसके अंदर बहुत ज़्यादा अडेप्टेशंस हैं। इस फैमिली के अंदर कुछ स्पाइडर्स ऐसे हैं जो रेगुलर वेब बनाते हैं, यानी इनका जो वेब है उसके अंदर जो number of spirals, number of radii और इसका जो पैटर्न है वो यूनिक होता है। लेकिन कुछ स्पाइडर्स वेब बनाते हैं लेकिन वो रेगुलर वेब नहीं होता, वो इर्रेगुलर वेब होता है। तो ऐसे स्पाइडर्स जो कि रेगुलर वेब बनाते हैं, स्पेसिफिक डिज़ाइन वाला वेब बनाते हैं, उनको हम ऑर्ब वेब स्पाइडर्स कहते हैं। अब जो एरेनिडी फैमिली है, इसके अलावा यूलोबोराइडी और टेट्रागनेथिडी, ये दो ऐसी फैमिलीज हैं जो कि रेगुलर वेब्स बनाते हैं। अब वेब बनाने का जो टाइम है और इसका जो डिज़ाइन है ये स्पीशीज स्पेसिफिक होता है। स्पाइडर्स वेब बनाने के लिए मुख्तलिफ सबस्ट्रेट का इंतखाब करती हैं। उसके अलावा कुछ स्पाइडर्स ऐसे होते हैं जो वेब बनाने के लिए पौधे का जो बॉटम पोर्शन है उसको प्रेफर करते हैं। कुछ स्पाइडर्स ऐसे हैं जो कि कैनोपी के ऊपर अपना वेब बनाते हैं। कुछ स्पाइडर्स ऐसे हैं जो दो प्लांट्स के दरमियान में जो स्पेस होती है वहाँ पे अपना वेब बनाते हैं। उसके साथ साथ जो स्पाइडर्स हैं वो वेब बनाने के लिए इस चीज़ को भी जहन में रखती हैं कि विंड डायरेक्शन कैसी है। उसके अलावा फील्ड के अंदर जो प्रे की अवेलेबिलिटी है वो कैसी है। अब Family Araneidae के जो मेंबर हैं इसके अगर हम साइज़ की बात करें तो साइज़ के अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएशन है। फॉर एग्जांपल कुछ स्पाइडर जैसा कि सिग्ना, सिंगना जो जीनस है इसके जो मेंबर्स हैं वो बहुत छोटे होते हैं, दो मिलीमीटर के। लेकिन अगर हम निफाइला जो कि एरेनिडी फैमिली जो है इसका एक बड़ा ग्रुप है, इसका जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा होता है। अगर इसके मेंबर्स को हम देखें तो इसके मेंबर्स 50 मिलीमीटर तक हो सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि साइज़ के हिसाब से इस फैमिली के अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएबिलिटी पाई जाती है। उसके अलावा अगर हम इन स्पाइडर्स की आइज़ को देखें तो इनके अंदर फोर पेयर्स ऑफ आइज होती हैं जो कि दो रोज के अंदर अरेंज होती हैं। एक फ्रंट रो होती है और एक उसके पीछे दूसरी रो होती है। दोनों हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट के साथ मौजूद होती हैं। अगर हम एरेनिडी फैमिली के मेंबर्स जो हैं उसमें मेल और फीमेल्स को कंपेयर करें तो मेल का जो साइज है वो फीमेल के मुकाबले में कंपैरेटिवली काफ़ी स्मॉल होता है। समटाइम मेल और फीमेल एक दूसरे से वाज़े तौर पर डिफरेंट नज़र आते हैं और बहुत सारे टेक्सोनॉमिस्ट मिस्टेकनली इनको डिफरेंट स्पीशीज कंसिडर कर लेते हैं। उसके अलावा।
जो Family Araneidae के मेंबर्स हैं उसके अंदर अगर हम अडेप्टेशंस की बात करें तो इस फैमिली के जो मेंबर्स हैं वो हाईली अडेप्टिव हैं और बहुत सारी इनके अंदर वेरिएबिलिटी है वेब डिज़ाइन के लिए, प्रे सिलेक्शन के लिए और हैबिटेट सिलेक्शन के हवाले से। उसके बाद कुछ स्पाइडर्स ऐसे हैं इस फैमिली के अंदर जो इमीडिएटली अपना जो प्रे है उसको अपने वेब के अंदर रैप करते हैं। रैप करने के बाद वो उस प्रे को बाइट करते हैं। इसी तरीके से कुछ स्पाइडर्स ऐसे हैं जो अपने जो प्रे है उसको रैप करते हैं, उसके बाद मूव करते हैं और उसके बाद फिर उसको बाइट करते हैं। लेकिन कुछ स्पाइडर ऐसे भी देखने में आए हैं जो जस्ट अपने चैलिसरा से अपने जो प्रे है उसको सीज करते हैं और उसके बाद उसको मूव करते हैं और मूव करने के बाद उसको अपने हब के अंदर ले जाते हैं। हब क्या है? हब इसका जो वेब होता है, वेब का जो सेंट्रल पोर्शन है जहां पे स्पाइडर बैठा होता है उसको हब कहते हैं। ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि वेब बिल्डर स्पाइडर्स के अंदर जो फीमेल स्पाइडर्स हैं सिर्फ वो वेब का इस्तेमाल करते हैं। जो मेल्स हैं वो अर्ली स्टेजेस के ऊपर वेब बनाते हैं, लेकिन जब अडल्ट हो जाते हैं उस वक्त बहुत कम वेब बनाते हैं। और ये भी देखने में आया है कि वेब के अंदर अक्सर हमें फीमेल स्पाइडर्स नज़र आते हैं, मेल स्पाइडर्स नज़र नहीं आते, क्योंकि जो मेल्स हैं वो इन सर्च ऑफ मेट जो है होते हैं, वेब के ऊपर वो नहीं बैठते। और वेब जो मेल स्पाइडर्स हैं वो बनाते भी बहुत कम है, मेजॉरिटी ऑफ फीमेल्स जो है वो वेब बनाती हैं और वो उस वेब को इस्तेमाल करते हुए अपने प्रे को कैप्चर करते हैं। अब ये देखने में आया है कि जो स्पाइडर्स हैं ख़ासतौर पर ऑर्ब वेब स्पाइडर्स, ये मुख्तलिफ़ किस्म के हैबिटेट के अंदर मौजूद होते हैं, लेकिन इनको वेब बनाने के लिए एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर चाहिए होता है ताकि उसके ऊपर ये अपने थ्रेड्स को अटैच कर सकें।